तो इस्वर है यदि आप विश्वास करते हैं तो इस्वर अवश्य है और हमें जरूर प्राप्त होंगे तो माई यूटूब चैनल गाइस और अभी मैं सिली गुड़ूई में हूँ और घर जाने में बहुत समय है ट्रेन रात के 7 बच के 45 मिट में है तो मैंने सोचा क्यों ना सिली गुड़ूई में इस कौन मंदिल को घुमा जाए तो आम मेरे संग बने रहें और इस ब्लॉग को आप जूता चपल स्टैन हैं यहाँ पे आप अपने जूता चपल को जमा कर सकते हैं इंटर कर रहे हैं यह मंदिर का फ्रंट है और बहुत सुंदर मंदिर मैं अबर्मा कर वागे अधिन वाले किसना किसना किस्ता प्रोड़ क्षे आप इस सब्ल जाप इसना किस्ता और अब मैं मंदिर में हूँ सामने भगवान किष्ण दिख रहे हैं बहुत ही सुंदर है और ये जो मंदिर के ऊपर जो वाल है उस पे बहुत सुंदर पेंटिंग की गई है चित्र बनाया गया है अनोखा अधभूत जिसे आप एक बार उपर अपनी आखे करके देखेंगे तो आप मंत्र मुग्द हो जाएंगे इतनी सुंदर ड्राइंग पेंटिंग की गई है भगवान किष्ण के है अधभूत कितना जैसा लग रहा है कि आप सच में सामने देख रहें लेकिन नहीं ये आपको उपर देखना होगा और बहुत सुंदर द्रिश्य और अब मैं परिक्रमा करने जा रहा हूँ यानि मैं भगवान किष्ण के मुर्ती के चारो तरफ गोमूँगा और बहुत सुंदर सुंदर प्र के चारों तर्फ परिक्रमा करनी होती है तो वही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ बहुत ही सुंदर दृष्ट और सच में यह मंदिर बहुत ही सुंदर है अधभूत है अनोखा है और मैं भगवान क्रिष्ण का नाम लेकर प्रकिर्मा करके अब सामने पहुँच रहा हूँ और अभी ही आपको भगवान क्रिष्ण सुंदर रूप में सामने दिखेंगे और ये मेरी प्रकिर्मा पुरी हो चुकी है और भगवान क्रिष्ण आपको साच्छा सामने दिख रहे हैं हरे और मंदिर परीसर के भीतर ही हरे कृष्णा फास्ट फूट सेंटर भी है जहां पर आप प्योर भेज का आनंद ले सकते हैं और यहां क्या क्या आइटम मिल रहा है उसका पूरा चार्ट है और मैंने भी इडिली ओर गिया जब मैं यहां आया हूँ तो मैं भी सोचा क्यों ना यहां के फुट का भी आनंद लिया है और साथ ही मैंने मसाला ढोसा भी ओर दिया बहुत ही क्रिस्पी और सच में बहुत ही सौप्ट था ढोसा और बहुत ही टेस्टी अभी साम का द्रिश्य मंदिर की लाइट जल चुकी है और मंदिर अभी बहुत सुन्दर दिख रहा है चारो तरफ का जो वातवर्ण है बहुत सुन्दर हर्याली भरी हुई और मंदिर भी बहुत सुन्दर दिख रहा है तो आप जरूर आए और इस मंदिल को अवश्य देखे मंदिर सुन्दर से और भी अति सुन्दर हो चुका है और मंदिर का लाइट जल चुका है जिसे मंदिर और भी सुन्दर दिख रहा है तो यदि आप सिल्ली गुड़ी आ रहे हैं तो इस मंदिर को जरूर विजिट करें बहुत सुन्दर मंदिर है संद्या के समय का दिरिश और भी सुन्दर होता है मनमोहक होता है तो आप जरूर आएं और इस सुन्दर मंदिर का आनंद ले